दोस्तो आप सभी का सौगत है इस YouTube चैनल पर आज हम लोग यहाँ पर डिस्कुस करेंगे National Sports Award के बारे में जिसको हम लोग हिंदी में कहते है राश्टिय खेल पुरुसकार तो यह different different categories में दिया जाता है हर एक बर्स यह दिया जाता है और यहाँ पर आपसे question ऐसा पूछाएगा कि राजिप गांधी खेल रतन आवार्ड जो है यह इस वर्स किसको दिया गया या इस sports person को दिया गया यह कौन से खेल से बिलॉंग करते हैं तो यह चीज़ें आपको देखने होंगी तो इनका जो nomination है यह 20 September 2018 को हुआ यह एक reward excellence के तौर पर यह दिया जाता है पहला आपको यहाँ पर देखना होगा राजिप गांधी खेल रतन आवार्ड यह इस बार दो लोगों को दिया जा रहा है और यह दिया जाता है किस field में जैसे कि specular और most outstanding performance होती है किसी भी sports person की ठीक है जो कि over the period of 4 years चार वर्सों में देखा जाता है इसको तो इस ready में जो लोग आते हैं उनको यहाँ पर राजिप गांधी खेल रतन आवार्ड से नवाजा जाता है अर्जोन आवार्ड अर्जोन आवार्ड जो है यह दिया जाता है outstanding performance for the 4 years ठीक है यह consistency यहाँ पर है यह चीज है और दूराचार अवार्ड इसके बाद आता है दूराचार अवार्ड जो है यह coaches के लिए जयता है जो team के coach होते है ठीक है उनको यह आवाड दिया जाता है ध्यानचंद अगर अवार्ड की बाद की जाए तो यह दिया जाता है किसी भी sports person का अगर lifetime contribution है sports development में तो उसको दिया जाता है ठीक है तो ये चीज़ आप ध्यान रख लें अब next जो है ये राष्टिये खेल प्रोसान पुरुसकार ये corporate entities को दिया जाता है public और private sector में और individuals में जिनका जो sports promotion और development में काफी अच्छा रोल रहा होता है और एक last में हम बात करेंगे माका की माका trophy जिसको हम कहते है मौलाना अबुल कलाम आजात trophy ये जो है कोई एक performing university है उसको दिया जाता है तो एक करके सारी चुझो काया परमलोग पढ़ते हैं साथ में आपको ये भी पता होना चाह है ये minister of the state independent charge है इनके पास में और youth affairs and sports ये मंत्राले भी handle करते हैं ठीक है दोस्तों हम सबसे पहले आपर बात करते हैं राजीब गांदी खेलनत नवाट के बारे में तो ये जो राजीब गांदी खेलनत नवाट है ये दो लोगों को nominate किया गया है एक है बिराट कोली और second ह मीरा भाई चानू तो बिराट कोली जो है ये क्रिकेटर है और मीरा भाई चानू ये बेट लिफ्टिंग इसमें ब्लॉंग करती है इसकी price money आपसे पूछी जाए तो ये 7.5 लाग ठीक है तो ये depend करता है आप यहाँ पर देख सकते हैं और ये पहली बार कप दिया गया था 1991 और 92 में ठीक है ये अवर्ड जो है राष्पति भवन में दिये जाएंगे president of India के द्वारा और next आपको यहाँ पर दिखना होगा द्रोलाचारे अवर्ड तो अभी मैंने आपको बदाए कि द्रोलाचारे अवर्ड जो है ये coaches को दिये जाते हैं और 8 लोगों को nominate किया गया ह इसमें सबके नाम आप देख सकते हैं ये category आप देख लेना ठीक है ये है सुवेदार चंदन अच्छे कुटपपा ठीक है second जो है ये बिजर शर्मा है और उसके बाद में सिरी निवास राओ है सुखदेव सिंग पानू है तो यहाँ पर एक category देखना है ये boxing में ये बेट सिन्ना ये cricket में lifetime ठीक है और सिरी जीवन कुमार सर्मा ठीक है इनको दिया गया है जूटू में और बी आर बेदू इनको दिया गया है athletics में तो ये 8 लोगों को नॉमिनेट किया गया है इसकी price money होती है पाच लाग रुपए और ये 1985 में first time दिया गया था 25 सप्टेंबर को रा से केवल आपको ये देखना है कि जो person है और वो किस category से belong करते हैं ठीक है तो 10 लोग यहाँ पर display है second 10 की next पर बात करेंगे तो ये नीरत चोपडा athletics में यहाँ पर तीन लोग है athletics में तो तीन लोग athletics में तो आप ऐसे यहाँ पर याद कर लेना नीरत चोपडा, सुवेदार, ज बॉक्सिंग में, फिर cricket में जो है इसमृती मंदाना, इनको जो है इसमें नॉमिनेट किया गया है और next गोल्फ में अगर आप यह देखोगे तो यह है शुभांकर सर्मा, इनको गोल्फ में नॉमिनेट किया गया है और मनपृत सिंग और सभिता, इन दो लोगों को दिया ज तो जो यूनिक बाले हैं, इनको पहले आप याद कर लो, ऐसे कोशन पुचाएगा, अब तीन लोगों अथलेटिक्स में दिया गया, तो यहां से चांसे स्कम है, लेकिन जो सिंगल वाले हैं, उन से आपको यहां पर देखना पड़ेगा, ठीके, आगे अगे अगर हम बात क करें, तो यहां पर यह दो लोग हैं, जिसमें है, मनिका बत्रा और जी शातियन, इनको टेबल टैनिस में, और अगर टैनिस की बात की जाए, तो यह है रोहन बपन्ना, ठीके, रेस्लिंग की अगर बात की जाए, तो सुमित को मिला Gom HC, और वुशू की अगर बात की जाए, ध्यांचन्द अवार्ड जो है यह क्या होता है और इसके लिए चार लोगों को नॉमिनेट किया गया है इसकी जो प्राइज मेनी है यह है पाच लाग ठीक है तो ऐसा आप से पूछा सकता है और यहाँ पर अगर अवार्डी की बात करें तो यह जो चार लोग है इसमें है सत्यदेप पिरसाथ बारत कुमार छेतरी और बॉबी एलोईसिस और यह है चौकले डेड देतरे ठीक है यह रिसलिंग में है रिसलिंग एटलेटिक्स हौकी और आर्चरी ठीक है तो यह डिफरेंट डिफरेंट केटेग्री में अवार्ड इनको दिया गया और अगर आपसे पुछा कि पहली बार फर्स्ट बिनर कौन थे द्यांचंद अवार्ड के तो यह थे 울ाज बिरंजन छीक है साउराँ बिरजेंदप और असोग दिवान और अपर नकोुस ठीक है तो यह पुछा सकता है कि 1st बिनर पहले कौन थे अभी करंट बिनर आपके कौन है तो यह आपसे पुछा यहां पर जा सकता है next यहाँ पर हम बात करते हैं राष्टिये खेल प्रुसान प्रुसकार की जो मैंने आपको होता है कि corporate entities को दिया जाता है तो पहले कहा था राष्टिये खेल प्रुसकार जो है यह scheme introduced कहुई थी 2009 में ठीक है जिसमें क्या है कि बहुत सारे corporate entities को involved किया जाए जिससे की sports का development जो है और ज्यादा बड़े level पर हो पाए तो इसमें first, second, third की हम बात करेंगे first में जो category है वो है identification and nurturing of budding and young talent तो यह किसको दिया गया है यह entity का नाम है राष्टिये इसपात निगम limited इसको दिया गया GSW sports को दिया गया है कौन सी category में encouragement to sports through corporate social responsibility जिसको हम कहते है CSR ठीक है next जो है यह sports for development यह मिला है ESA outreach को तो यह तीनों आप याद कर लो आप से पूछा सकता है कि यह entity को किस category में मिला यह पूछा सकता है या फिर पूछाएगा कि sports for development category के अंतरगत जो है राष्ट्य खेल प्रुस्तान प्रुस्कार जो है वो कौन सी entity को दिया गया ठीक है यह पूछा सकता है या इनकी सुरुवात कब हुई थी तो यहां से आप data निकाल सकते हैं next यहाँ पर हम बात करते है मौलाना अबुल कलाम आजा जिसको हम कहते हैं मा का trophy की ठीक है तो यह 2017-18 के लिए यह है गुर्णानक देव यूनिवस्टी जो अम्रस सर में है इसको nominate किया गया है इस trophy के लिए तो ऐसे questions आपके exam में दोस्तों पूछा है सकते हैं आप इनको एक बार list के तोर पर कर सकते हैं वैसे पूरी list मैंने website blog पर डाल लगी आप बहां से जाकर भी देख सकते हैं नीचे उसका link आपको दिख जाएगा तो आप बहां से जाकर सारे notes को एक बार note कर लें ठीक है most single player जो है जो single sports category में आते हैं अच्छे से देख कर जाना है क्योंकि बहां से question बने के chances जादा रहते हैं अगली वीडियो में हम फिर मिलते हैं आप पर कोई अगर doubt हो तो पूछे ज़रूर और इस वीडियो को आगे share भी करें साथ में अपने दोस्तों को विता है चैनल के बारे में और वीडियो लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें और इसी तरह हमारे साथ बने रहें धन्यवाद आप सभी का have a good day